नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel P for portfolio में। आज हम बात करने वाले हैं nifty 50 के बारे में। market में यहाँ पर हाहाकार मचता हुआ नजर आ रहा है। दो तीन दिनों पहले ही हमें market में भयंकर गिरावट देखने को मिली थी, जिसका रीजन था इंडो चाइना के बीच में जो बॉर्डर टेंशन चल रहे थे, उसी वजह से हमें market में गिरावट देखने को मिल रही। दो दिन market शांति से यहाँ पर सांस लेता हुआ नजर आ रहा था, लेकिन यहाँ पर फिर से हमें गिरावट देखने को मिली। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट Support का जो लेवल है, जिस पर काफ़ी हफ्तों से, काफ़ी महीनों से nifty 50 प्ले करने की कोशिश कर रहा है, और ये Support आज टूटता हुआ नजर आ रहा है। कौन सा है वो Support, वो भी जानेंगे, और इस फॉल के पीछे का रीजन क्या है उसके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए। साथ ही साथ Telegram Channel को भी ज्वाइन कीजिए, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। सबसे इंपॉर्टेंट रीजन है जिसकी वजह से market में हमें गिरावट देखने को मिली, वो है डाउ जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज में हमें गिरावट देखने को मिली थी 2.78%। लगभग हमें 800 पॉइंट से भी ज़्यादा की गिरावट डाउ जोन्स में देखने को मिल रही थी। जो लोग यहाँ पर अपडेटेड रहते हैं, जो लोग यहाँ पर रात को चेक करते हैं, उन्हें तो पता ही चल गया होगा कि यहाँ पर इंडियन मार्केट्स में भी गिरावट ज़रूर देखने को मिलेगी, क्योंकि यूएस की इकोनॉमी आपको पता है वर्ल्ड की सबसे बड़ी इकोनॉमी है। तो यहाँ पर उनका जो stock market जैसा परफॉर्म करता है, लगभग ऐसा ही परफॉर्म हमें भी, हमारा भी stock market हमें करता हुआ नजर आता है। अगर डाउ जोन्स में गिरावट देखने को मिलती है तो हमारे stock market भी हमें गिरावट देखने को मिल जाती है, जैसा कि आज हुआ भी। डाउ जोन्स यहाँ पर 2.78% नीचे गया, एस एंड पी में भी दो ढाई परसेंट की गिरावट थी। नैस्डैक इंडेक्स जो कि टेक हैवी इंडेक्स है, यहाँ पर टेक्नोलॉजी वाली कंपनी ज़्यादा दिखाई देती है, वहाँ पर भी कम से कम 4% के आसपास की गिरावट हमें देखने को मिल रही थी। तो यहाँ पर एक अच्छा खासा करेक्शन देखने को मिला है, जिसका रीजन भी आपको पता है, ऑल टाइम हाई के आसपास पहुंच चुका था डाउ जोन्स। आप देख पाएंगे अपने ऑल टाइम हाई के आसपास जहां से गिरावट शुरू हुई थी, उसी लेवल के आसपास हमें डाउ जोन्स पहुंचता हुआ नजर आया था। तो थोड़ा सा करेक्शन तो यहाँ पर बनता है। और दूसरा भी एक रीजन है जो मुझे लगता है कि यहाँ पर ये रीजन हो सकता है, वो भी मैं आपको बताना चाहूंगा। आपके सामने डेटा है यहाँ पर यूएस के इलेक्शन का। तो यहाँ पर जो पोल्स हमें सजेस्ट कर रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि जो बिडेन साहब यहाँ पर जीतने वाले हैं डोनाल्ड और डोनाल्ड ट्रंप यहाँ पर हारते हुए नजर आ सकते हैं। और जैसे कि मैंने कई बार आपको यहाँ पर शेयर भी किया है कि डोनाल्ड ट्रंप जी ने खुद ऐसा कहा है कि अगर मैं यहाँ पर हार जाता हूँ तो market में हाहाकार मच सकता है, market हमें यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा क्रैश होती हुई नजर आ सकती है। ये जो कि कोई नई बात नहीं है, मैंने आपको पहले भी ये बता दिया है। तो यहाँ पर जो यहाँ पर पोल्स हमें कंडक्ट होते हुए नजर आते हैं, if the election were held today the latest poll suggest this outcome in the electoral college. तो आप देख पाएंगे जो बिडेन साहब को यहाँ पर 278 यहाँ पर हमें आगे दिखाई दे रहे हैं और डोनाल्ड ट्रंप साहब काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर हमें पीछे दिखाई देते हैं। तो ये एक रीज़न हो सकता है जिसकी वजह से हमें करेक्शन देखने को मिला यूएस मार्केट्स में। और यूएस market अगर करेक्ट होती है तो ऑफकोर्स हमारे market में भी यहाँ पर यहाँ पर करेक्शन देखने को मिल जाता है। तो कौन सा है वो Support जो कि हमें टूटता हुआ नजर आ रहा है, उसके बारे में भी बात कर लेते हैं।
तो आप देख सकते हैं हम nifty 50 के चार्ट्स पर आ चुके हैं और जो इंपॉर्टेंट Support टूटता हुआ नजर आ रहा है वो इसका 20 डेज का ईएमए है, जो यहाँ पर आपको पर्पल, नेवी ब्लू जो भी कलर का है यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। इसी Support को प्ले करने की बार बार nifty 50 कोशिश कर रहा है। जब भी nifty 50 Support के आसपास आता है तो वहाँ पर हमें बाउंस बैक देखने को मिलता है और वापस nifty 50 ऊपर जाता हुआ नजर आता है। आप देख पाएंगे काफ़ी महीनों से, जून के महीने से यहाँ पर हमें nifty 50 20 डेज के ईएमए को ही फॉलो करता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे जब भी ये Support टूटता हुआ नजर आ रहा है उसके अगले दिन हमें बाउंस बैक भी देखने को मिला है। यहाँ पर एक दिन काफ़ी ज़्यादा गिरावट हो चुकी थी, हमें यहाँ पर nifty 50 ये Support टूटता हुआ नजर आ रहा था, लेकिन मैंने आपको कहा था कि यहाँ पर अगर कंफर्मेशन नहीं आता तब तक इस पर विश्वास नहीं करना है। जब तक कंफर्मेशन नहीं आता है, जब तक हमें दूसरा भी कैंडल यहाँ पर नीचे बनता हुआ नजर नहीं आता है, तब तक इस पर विश्वास नहीं करना है। और आप देख सकते हैं उसके बाद हमें तेजी कंटिन्यू रहते हुए नजर आई, उसके अगले दिन ही तेजी कंटिन्यू रही थी और ऐसे ही ये ट्वेंटी डेज के ईएमए के आसपास ही स्टॉक बार बार nifty 50 बार बार Support लेता था और वापस तेजी कंटिन्यू रहती हुई भी नजर आती थी। और यहाँ पर आप देख पाएंगे जो दिन हमें यहाँ पर इंडिया चाइना में बॉर्डर टेंशन की वजह से जो गिरावट देखने को मिली, एक ही दिन में nifty 50 अपने ट्वेंटी डेज के ईएमए के आसपास आ चुका था और वहां पर Support भी ले लिया। जीडीपी का डेटा भी सब कुछ यहाँ पर फैक्टर्ड इन होता हुआ नजर आ रहा था और तीन दिन तक सब ठीक ठाक चलता हुआ नजर आता है। लेकिन आज के दिन की अगर बात करें तो यहाँ पर गैप डाउन देखने को मिली और अच्छी खासी गैप डाउन ओपनिंग हमें देखने को मिली थी। 11,500 के भी ऊपर क्लोजिंग देखने को मिली थी, लेकिन आज हमें ओपनिंग देखने को मिली 11,400 के भी नीचे। यहाँ पर एक बाउंस बैक की उम्मीद दिखाई जा रही थी। आप देख पाएंगे कैंडल हमें दिखाई दे रही है, काफी ज्यादा ऊपर जाने की कोशिश की गई थी। यहाँ पर मैं आपको वन डे चार्ट भी दिखाना चाहूंगा, जहां पर आप देख पाएंगे हर एक कैंडल फाइव मिनट्स को रिप्रेजेंट कर रही है। तो यहाँ पर nifty 50 ने हाई बनाया था 11,450 के आसपास का, लेकिन उसके बाद यहाँ पर सस्टेन नहीं हो पाया और वापस nifty 50 में हमें गिरावट देखने को मिल गई थी। तो यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट Support है 20 डेज का ईएमए यहाँ पर टूट चुका है। 20 डेज का ईएमए फिलहाल कैलकुलेट होकर आता है 11,384 के आसपास का लेवल और जो क्लोजिंग देखने को मिली है 11,350 के भी नीचे देखने को मिली है। और अगर कल की क्लोजिंग भी हमें ये 20 डेज के ईएमए के नीचे ही देखने को मिलती है तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर stocks में हमें और भी गिरावट देखने को मिल सकती है, क्योंकि यही ये Support है जिसके माध्यम से काफ़ी दिनों तक, काफ़ी हफ्तों तक यहाँ पर stock market हमें Support लेता हुआ नजर आ रहा है। और अगर ये Support टूटता है तो और भी गिरावट हमें यहाँ पर देखने को मिल सकती है। इंडिकेटर्स के बारे में बात कर लेते हैं। आरएसआई का नंबर है 51.95। आप देख पाएंगे आरएसआई काफी ज्यादा वीक होता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पर आरएसआई वैसे तो यहाँ पर काफी समय से स्ट्रांग ही रहता हुआ नजर आता है, 50 के ऊपर ही ट्रेड कर रहा है, लेकिन यहाँ पर ऐसा सिचुएशन ऐसी क्रिएट होती हुई नजर आती है कि 50 के नीचे भी हमें जाता हुआ नजर आ सकता है। अगर बात करें एमएसीडी के सिचुएशन के बारे में तो एमएसीडी में जो फिलहाल सिग्नल्स हमें दिखाई दे रहे हैं, आप देख पाएंगे यहाँ पर हमें बियरिश क्रॉसओवर चलता हुआ नजर आ रहा है, यानी कि हमें यहाँ पर सेल का सिग्नल मिल चुका है। अगर बात करें यहाँ पर बॉलिंजर बैंड के बारे में तो आप देख पाएंगे nifty 50 बॉलिंजर बैंड के मीडियन के नीचे ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। काफी समय के बाद ऐसा हुआ है कि nifty 50 के नीचे हमें बॉलिंजर बैंड के बॉलिंजर बैंड के nifty 50 के नीचे, बॉलिंजर बैंड के मीडियन के नीचे, माफ कीजिएगा शब्दों में कभी खेल हो जाता है, तो यहाँ पर मीडियन के नीचे काफ़ी समय के बाद nifty 50 आता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पर मीडियन का जो लेवल है वो है 11,403 का लेवल, लोअर बैंड है 11,166 का लेवल, अपर बैंड है 11,641 के आसपास का लेवल। पिवट पॉइंट्स के बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो पिवट लेवल कैलकुलेट होकर आता है वो करंट मार्केट प्राइस के आसपास ही कैलकुलेट होकर आता है। रेजिस्टेंस की बात करें तो यहाँ पर 11,827 का हमें यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस करना पड़ सकता है। और अगर बात करें यहाँ पर सपोर्ट्स के बारे में तो 10,915 का पिवट सपोर्ट हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। उससे पहले हमें यहाँ पर कई और सपोर्ट है जो कि हमें दिखाई दे सकते हैं, जैसे कि हो गया इसका मूविंग एवरेज 50 डेज का मूविंग एवरेज कैलकुलेट होकर आता है 11,064 का लेवल, तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि 11,000 का लेवल भी एज ए सपोर्ट हमें दिखाई दे सकता है। लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर हमें कल ही यहाँ पर गैप अप ओपनिंग देखने को मिल जाती है या फिर हमें तेज़ी देखने को मिल जाती है और 20 डेज के ईएमए के ऊपर क्लोजिंग देखने को मिल जाती है तो यहाँ पर वापस जर्नी कंटिन्यू रहती हुई नजर आ सकती है। तो यहाँ पर सिचुएशन अनसर्टन है क्योंकि मार्केट्स में फिलहाल फंडामेंटल्स काम नहीं कर रहे हैं, लिक्विडिटी काम कर रही है। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ लिक्विडिटी के दम पर stock market ऊपर जाता हुआ नजर आ रहा है। तो ऐसी सिचुएशन में बहुत ही ज़्यादा स्टॉक स्पेसिफिक हो जाना जरूरी है। यहाँ पर अगर आपके Portfolio में कोई ऐसा स्टॉक है जो कि सिर्फ और सिर्फ लिक्विडिटी के वजह से भागता हुआ नजर आ रहा है, उससे दूर रहना ही बेहतर रहेगा और वहां पर प्रॉफिट बुकिंग करना ही बेहतर रहेगा। bluechip stocks में है तो बने रहिए और साथ ही साथ यहाँ पर कैश इन हैंड होना बहुत ही जरूरी है। यहाँ पर अपने Portfolio को मैनेज करना बहुत ही जरूरी है, नहीं तो आपको यहाँ पर बहुत ही बड़े झटके सहन करना पड़ सकता है। और अगर आप अपना Portfolio हमसे रिव्यू करवाना चाहते हैं तो उसका लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.